नमस्कार साथियों, मैं मनीष भारती sanskriti pcs प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों, जैसा कि जानते हैं, अपना बिहार यानी कि बिहार स्पेशल के इस कार्यक्रम में हम लोग बिहार में क्या बिहार से संबंधित मेंस के टॉपिक हो सकते हैं, या फिर आप कह सकते हैं कि एक जो बीपीएससी में आपका सेगमेंट होता है बिहार स्पेशल, तो उससे जुड़े हुए मुद्दे की चर्चा कर रहे हैं। और वहां आप जानते हैं कि हम लोग हिस्ट्री पर पहुंच चुके थे। आज जिस टॉपिक पर हम चर्चा करने वाले हैं, बिहार में अफगान शासन को लेकर के। और अफगान शासन की जब चर्चा करेंगे तो हम शेरशाह सूरी को निश्चित तौर पर बातचीत में लाएंगे, क्योंकि ध्यान रखिएगा बीपीएससी में जब भी कोई भी प्रश्न पत्र उठा के देखिए, शेरशाह सूरी से प्रश्न आया ही आया है। सासाराम में शेरशाह सूरी का मकबरा भी है, इसको लेकर के हमेशा प्रश्न रहा है। बिहार का एक फेवरेट टॉपिक ये रहा है, इसलिए विस्तार से जरा इस पर बात करेंगे। अफगान शासन आज पूरा पढ़ने वाले हैं, ठीक है। देखिए, बिहार में नुहानियों की शक्ति का पतन हो रहा था और नुहानियों की शक्ति का जिस तरह से पतन हुआ, उसके साथ साथ ही देखेंगे पैरेलल में तो शेरशाह सूरी का उदय भी होता हुआ जा रहा था। शेरशाह सूरी के विषय में अगर आप कह सकते हैं तो आप सूरी वंश का यह संस्थापक था और लोदियों के पश्चात लोदियों के पश्चात ये द्वितीय अफगान शासक भी बताया गया। देखिए, शेरशाह सूरी अपने आप में बेहद बहादुर व्यक्ति माना जा रहा है हमेशा से ही। जो इसने आप देखेंगे मुगल बादशाह को कई बार इसने हराए, तो उसको लेकर के हम विस्तार से चर्चा करेंगे। अगर परिचय की बात करें तो इसका वास्तविक नाम जो हुआ करता था वह फरीद खान था। जन्म चौदह सौ बहत्तर ईस्वी में अफगान के एक परिवार में हुआ था। पिता का नाम हसन खान था, जो कि जौनपुर के जागीरदार बनते हैं बाद में। बचपन का नाम इसका फरीद हुआ करता था, बाद में शेरशाह सूरी ये नाम पड़ गया। प्रारंभिक शिक्षा भी कहेंगे तो जौनपुर में ही हुआ था। शेरशाह ने दक्षिण बिहार के सूबेदार बहार खां लोहानी के यहाँ नौकरी की। अब देखिए, यहाँ पर जब नौकरी ये कर रहा था उसी समय एक शेर को इसने मार दिया। ऐसा कहा जाता है कि एक शेर की हत्या कर दी, मार दिया, भिरंत हो गया। और फिर जब शेर को मार दिया तो वहां पर इसको एक उपाधि दिया गया लोहानी के द्वारा ही, और उपाधि में क्या कहा दिया गया, शेर खां। तो एक नाम ध्यान रखिएगा, शेरशाह सूरी के विषय में जब भी आप पढ़ें तो फरीद खान भी प्रश्न में आ सकता है। तो फरीद खान यदि प्रश्न में आता है तब भी आपको ध्यान रखना है कि शेरशाह सूरी के विषय में ही पूछा जाएगा। इसके अलावा शेर खां की जब चर्चा की जाए तब भी आपको ध्यान रखना है कि शेरशाह सूरी के विषय में ही पूछा गया था, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। देखिए, लोहानी ने शेरशाह को अपने पुत्र जलाल खां का संरक्षक जो है, एक तरह से कह सकते हैं आज की भाषा में तो बॉडीगार्ड, उसको नियुक्त कर दिया। लोहानी की फिर मृत्यु हो जाती है। लोहानी के मरने के बाद शेरशाह उसकी बेगम जो कि विधवा हो गई थी, तो उसकी विधवा बेगम से विवाह कर लेता है और दक्षिण बिहार की सूबेदारी पूरे फिर किसके बाद, लोहानी के बाद किसके पास पहुंच जाता है, शेरशाह सूरी के पास। यहीं से आप कह सकते हैं कि शेरशाह सूरी का उदय होता है। अब देखिए, इसके युद्ध को लेकर के सीधे चर्चा करते हैं, चूंकि शेरशाह सूरी ने जो युद्ध किए अब ये देखेंगे पूरा जीवन काल ये लड़ता ही रहा और काफी विजय प्राप्त किया इसको लेकर के। हम इसको देखेंगे किस तरह से, तो उसके इसके युद्ध में ही इसकी प्रतिष्ठा छुपी हुई है, इसका जो गौरव छुपा हुआ था। देखिए 1528 ईस्वी में चंदेरी के युद्ध से हम चर्चा की शुरुआत करते हैं, ठीक है। इस युद्ध में क्या हुआ तो शेरशाह सूरी बाबर की ओर से मुगल सेना में लड़ा। ध्यान दीजिएगा, शेरशाह सूरी किसके तरफ से? बाबर की तरफ से। तो मुगल सेना में ये लड़ता है युद्ध में, इसके वजह से शेरशाह सूरी के इसके साथ होने के वजह से मुगलों को सफलता भी मिल जाती है 1528 ईस्वी में चंदेरी के हुए युद्ध में। अब पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में घाघरा का युद्ध हो जाता है। अब देखिए यहाँ पर जब घाघरा का युद्ध होता है तो उस वक्त भी मुगल बादशाह बाबर और अफगान महमूद लोदी के साथ होता है, जिसमें शेर खां, ये शेर खां मतलब शेरशाह सूरी, यह महमूद लोदी की ओर से शामिल हुआ, पर महमूद लोदी इसमें पराजित हो गया। अब ध्यान रखिएगा, इस बार जो है, जो चंदेरी का युद्ध हुआ था उसमें बाबर के तरफ से ये लड़ रहा था, लेकिन घाघरा के युद्ध में शेरशाह सूरी जो है महमूद लोदी के तरफ से लड़ता है, लेकिन महमूद लोदी जो है वह बाबर से पराजित हो जाता है। पंद्रह सौ उनतीस में ही देखेंगे शेर खान ने बंगाल के शासक नुसरत शाह को पराजित कर हजरले आला की उपाधि धारण कर ली। ये प्रश्न पहले पूछा जा चुका है, इसको स्टार मार्क कर लीजिए, और ये आगे भी पूछा जा सकता है कि शेरशाह सूरी किस उपाधि को धारण करता है, कई सारी चीजें दे देगा, हजरले आला दे देगा। तो एक तो यह प्रश्न हो गया। दूसरी बात यह दे देगा कि कहाँ के शासक को पराजित करने के बाद, तो बंगाल के शासक नुसरत शाह को पराजित करके हजरले आला की उपाधि शेरशाह सूरी धारण करता है। ये बात आपको ध्यान में रखना है। अब देखते हैं पंद्रह सौ उनतालीस में चलते हैं। पंद्रह सौ उनतालीस का युद्ध बेहद जरूरी है, चौसा का युद्ध। चौसा का युद्ध जो है वह बक्सर में बढ़ता है, चौसा, ठीक है। यहां से गंगा नदी का एक रिश्ता है इस जगह से। आप मुझे कमेंट करके बताएंगे, क्योंकि बिहार में नदियां जब मैं आपको पढ़ा रहा था तब मैंने इसकी चर्चा की थी, तो मैं जानना चाहता हूं कि हिस्ट्री पढ़ा रहा हूं लेकिन ज्योग्राफी कितना आपको याद है, क्योंकि नदियों वगैरह से तो खूब प्रश्न पूछता है। तो चौसा एक जगह है, ठीक है, इसको लेकर के बताइए। अब देखिए यहाँ जो ये चौसा का युद्ध होता है वह हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच हो जाता है। बाबर को इसने एक बार सपोर्ट किया था, अगेंस्ट में भी लड़ा था शेरशाह सूरी। अब बाबर के बाद उसका पुत्र कौन हो जाता है? हुमायूं, ठीक है। तो जब हुमायूं यहां पर पहुंचता है तो हुमायूं के साथ शेरशाह सूरी भिड़ता है पंद्रह सौ उनतालीस में चौसा के युद्ध में। हुमायूं के बंगाल विजय के लौटते समय उसका संघर्ष शेर खां के साथ चौसा, चौसा किस जगह पर पड़ता है? बक्सर। मैं बार बार कहता हूं ना, बक्सर में ही गंगा नदी की एंट्री होती है बिहार में, तो ये वही जगह पर जाता है चौसा वाला, ठीक है।
तो बक्सर बिहार में कर्मनाशा नदी के निकट होता है। शेर खां विजय के पश्चात जो है अपने आप को एक और उपाधि दे देता है और वह उपाधि क्या चीज का देता है? शेर शाह। तो यहीं से इसकी बात हुई, शेरशाह सूरी जो इसका नाम हुआ, ध्यान रखिएगा, यह हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच जो युद्ध हुआ था चौसा बक्सर में, वहां पर विजय हुमायूं पर प्राप्त किया और फिर अपने आप को उपाधि स्वरूप शेरशाह इसने धर लिया। बाद में ये नाम से ही पुकारे जाने लगा। अपने नाम का खुतबा पढ़वाता है और सिक्के ढलवाने का आदेश भी ये जारी करता है। 1540 ईस्वी में कन्नौज बिलग्राम की लड़ाई होता है। इस युद्ध में शेरशाह की हुमायूं पर निर्णायक विजय प्राप्त हो जाती है। तो ये दोनों कई बार लड़ते हैं, मुगल बादशाह हुमायूं और शेरशाह सूरी। तो एक बार जो उनतालीस में होता है चौसा बक्सर का युद्ध, उसमें हरा देता है। उसके बाद भी देखिए हुमायूं मानते नहीं रहता है, तो हुमायूं जो है 1540 में फिर जाता है कन्नौज की लड़ाई में, उसमें जो है बुरी तरह से शेरशाह ने हुमायूं को हरा दिया। यानी कि आप कह सकते हैं एक तरह से निर्णायक विजय की बात की जाती है कि एक तरह से यहां से अफगान साम्राज्य की स्थापना आप कह सकते हैं बिहार में हो जाता है और वह शेरशाह सूरी के नेतृत्व में होता है 1540 ईस्वी में। चलिए आगे बढ़ते हैं तो 1544 ईस्वी में मारवाड़ के शासक मालदेव से भी युद्ध करता है। मैंने आपको क्या बताया था, शेरशाह सूरी जीवन पर्यंत युद्ध ही करता रह गया, तो ये समझिए यहाँ पर। फिर 1544 में देखेंगे मारवाड़ के शासक मालदेव से युद्ध करता है। इस युद्ध में मालदेव की ओर से राजपूत सरदार जैता एवं कुप्पा ने वीरता का प्रदर्शन करते हुए शेरशाह की सेना का जबरदस्त प्रतिशोध किया। करे प्रतिशोध के संदर्भ में शेरशाह ने एक बात कही थी, ये पूछा जाता है, मात्र एक मुट्ठी भर बाजरे के चक्कर में मैंने अपना साम्राज्य खो दिया होता। मामला समझ में आ रहा है? तो ये शेरशाह कहना चाह रहा है कि एक मुट्ठी बाजरे में लेना गया था। बाजरा जो शब्द यहाँ प्रयोग किया गया है देखिएगा, ये मारवाड़ से लेकर के है ना, तो यहाँ पर बाजरे की खेती होती है, इसीलिए यहाँ पर इस शब्द का इस्तेमाल किया गया शेरशाह के द्वारा कि एक मुट्ठी बाजरे यानी कि एक छोटा साम्राज्य है, ठीक है। एक मारवाड़ एक छोटा साम्राज्य है जिसको मैं विजय करने चल रहा था, उसके चक्कर में मैं पड़ गया। क्यों? क्योंकि इसका जो राजपूत सरदार रहता है जैता और कुप्पा, ये बहुत बहादुरी से लड़ता है और शेरशाह को कड़ी टक्कर देता है। तो यही ये कहता है कि इसके चक्कर में मैं अपना पूरा साम्राज्य खो दिया होता। तो सही समय पर ये चेत हो गया, सचेत हो गया इन चीजों को लेकर के। फिर 1545 ईस्वी में देखेंगे तो कालिंजर अभियान शेरशाह का अंतिम अभियान माना जाता है। इस अभियान के दौरान तोप के गोले से आग लग जाने के कारण उसकी मृत्यु हो गई। इसलिए मैंने क्या कहा कि वह युद्ध में ही मरा, युद्ध के मैदान में ही मरा। रोहतास जिला जो बिहार का पड़ता है, तो रोहतास जिला का जो जिला मुख्यालय है वो कहां पर पड़ता है? सासाराम में। तो सासाराम में देखेंगे शेरशाह का एक मकबरा भी बनाया गया है। ये मकबरा पानी से ऐसे घिरा हुआ है और बहुत ही अच्छा है। कभी जाने का मौका मिले, घूमने का मौका मिले तो इस जगह पर जाकर के जरूर घूमिए, ठीक है। अब देखिए शेरशाह सूरी से के जीवन परिचय से तो प्रश्न आते ही हैं, लेकिन उसने क्या प्रशासनिक सुधार किए, उसके यहाँ महत्वपूर्ण पदाधिकारी कौन-कौन हुए, इन सब चीजों को लेकर के ज्यादा प्रश्न आते हैं। अब देखिए यहाँ पर प्रशासनिक सुधार जब देखेंगे तो देखिए शेरशाह को अपनी विजयों से अधिक अपने शासनकालीन सुधारों के लिए जाना जाता है। युद्ध कई सारे जीते, मुगल बादशाह को हुमायूं को हराया, बाबर के साथ लड़ा, बाबर के अगेंस्ट भी लड़ा, लेकिन इसके बावजूद भी उसके शासन काल में जो सुधार हुए उसके लिए वह जाने गया और इसीलिए शेरशाह को अकबर का पूर्वगामी भी कहा गया। देखिए एक बात यहां से समझने की कोशिश कीजिए कि जैसा मैंने कहा कि अपने विजय अभियान और अपने युद्ध के अलावा वह प्रशासनिक सुधार के लिए जाना गया, अकबर का पूर्वगामी तक कहा गया अपने प्रशासनिक सुधार के लिए। अब देखिए शेरशाह के प्रशासनिक सुधार में एक बहुत ही नायाब चीज देखने को मिलता है। वह नायाब चीज क्या है कि जो उसके सुधार अगर आप देखेंगे, उसकी स्टडी करेंगे, रिसर्च करेंगे तो आप पाएंगे क्या कि प्रशासनिक सुधार में परंपरागत चीजें भी देखने को मिलता है, तो आधुनिकता के तत्व भी उसमें शामिल होते हैं। कई प्रशासक ऐसे देखेंगे कि परंपरागत चीजों को छोड़ ही देते हैं, आधुनिकता पर पूरी तरह से उतर जाते हैं। बहुत लोग यथास्थितिवादी होते हैं, बहुत सारे शासक वो आधुनिकता को अपना ही नहीं पाते। लेकिन शेरशाह सूरी जो है दोनों के बीच की कड़ी था। वह प्राचीन काल की बात करें या आधुनिकता की बात करें, दोनों के बीच की कड़ी के रूप में माना गया और उसे एक उदार तानाशाह कहा गया। ध्यान दीजिएगा शब्द पर, तानाशाह कहा गया, लेकिन क्या कहा गया? उदार तानाशाह, एक दयालु तानाशाह जो अपने जनता के लिए काम करना चाहता था, जो अपनी जनता की बेहतर जीवन के लिए काम किया, ऐसा उदार तानाशाह शेरशाह सूरी को कहा गया। अब यहां से काफी प्रश्न आते हैं। महत्वपूर्ण पदाधिकारी जो दिख रहा है यहां समझिए, दीवान ए विजारत या फिर वजीर जिसको कहते हैं, तो वजीर जो होता था, जो उसका कार्य अगर देखेंगे तो राजस्व और वित्त का कार्य हुआ करता था। फिर एक प्रश्न आता है कि दीवान ए आरिज क्या था, तो दीवान ए आरिज कहने का मतलब हो गया कि उसके शेरशाह सूरी के समय में, सूरी वंश में सैन्य प्रभारी सेनापति जो होता था उसे दीवान ए आरिज कहा जाता था। विदेश मंत्री को लेकर के कई बार प्रश्न आ चुका है, जिसको दीवान ए रसालत कहा जाता है था उस समय, ठीक है। इसके अलावा दीवान ए इंसा एक है, दीवान ए इंसा जो है वह संचार मंत्री, और सबसे अहम जिस पर प्रश्न आता है, आ सकता है, वह बरीद को लेकर के चर्चा करते हैं। और बरीद जो है गुप्तचर अधिकारी को कहा जाता है। अच्छे प्रशासक की हमेशा देखेंगे एक पहचान है, रहा है कि वह गुप्तचर जरूर रखता है, इसलिए बरीद जो है उसके समय में भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका में रहता था, जिसे गुप्तचर अधिकारी कहा जा सकता था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> शेरशाह ने संतुलनकालीन शासन व्यवस्था को ही जारी रखा था। शेरशाह का साम्राज्य अगर आप देखेंगे तो सैंतालीस छोटी इकाइयों में विभाजित था, जिसे क्या कहा जाता था? सरकार कहा जाता था, इसे ध्यान रखिएगा। ठीक है, और सैंतालीस छोटी इकाई में जो विभाजित था पूरा साम्राज्य उसका, ये भी आपको ध्यान में रखना है। और ये जो सरकार था तो प्रत्येक सरकार को परगना में फिर विभाजित कर दिया गया। फिर प्रत्येक परगना की बात आएगी तो प्रत्येक परगना का प्रशासनिक प्रभार जो है शिकदार, शिकदार मतलब सेनाधिकारी, और आमिल, आमिल मतलब भू राजस्व को जो देखता था, फोतेदार यानी कि कोषाध्यक्ष जो कि वित्त की स्थिति संभालता था, दूसरी बात कारकुन यानी कि जो लेखपाल है ये करता था। तो ये प्रत्येक परगना के प्रशासनिक अधिकारी ये सब हुआ करते थे। मौजा मतलब गांव में, पहले भी एक बार बता चुका हूं, प्रशासनिक इकाई की सबसे छोटी इकाई हुआ करती थी। उसके शासन में कई और छोटी इकाइयां थी जिसको इत्ता कहा जाता। तो ये सारे शब्द जो मैं बोल रहा हूं ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखिएगा। मुख्य शिकदार यानी कि कानून एवं व्यवस्था और मुशीफ यानी कि न्यायाधीश सरकार के प्रशासनिक अधिकारी हुआ करते थे। इसमें कई सारे शब्द आए हैं अधिकारी वाले, तो ये ध्यान रखिएगा, यही ज्यादा पूछा जाता है। अब शेरशाह सूरी और सूर्यवंश उसके साथ जो था अपने भू राजस्व व्यवस्था के लिए जाना जाता था। ठीक है, बेहतर भू राजस्व व्यवस्था इसके समय था। तो इसमें क्या क्या था, तो देखिए भूमापन की इकाई को लेकर के आपसे प्रश्न पूछा जाएगा, इसको गज ए सिकंदरी कहा जाता था, ध्यान रखिएगा, इसको स्टार बना लीजिए इस पॉइंट को, है ना। भूमापन की इकाई शेरशाह सूरी के समय में क्या कहा जाता था, गज ए सिकंदरी। ठीक है, देखिए भू राजस्व की व्यवस्था भी जो है वह सुव्यवस्थित था और राजस्व अधिकारी को आमिल और कानूनगो कहा जाता था। ये दोनों बातें आपको ध्यान रखना है, जिन पर राजस्व अभिलेख बनाए रखने की जिम्मेदारी भी हुआ करता था। भू सर्वेक्षण बहुत सावधानी से किया जाता था। उसने प्रत्येक फसल की कीमत की अनुसूची भी जारी कर दी थी कि किस फसल का क्या कीमत होना चाहिए। क्यों ऐसा किया था? ताकि किसान को अधिकारी जो है परेशान ना कर सके, और दूसरी बात भ्रष्टाचार ना हो, किसान को पहले से भी पता हो ये सारी चीजें। जब्ती ए हर साल वार्षिक भू निर्धारण प्रणाली को अपनाकर भू राजस्व को संशोधित किया जाता था। मैंने क्या कहा कि परंपरागत चीजों को लेकर के शेरशाह सूरी चलता था, लेकिन आधुनिकता को भी ध्यान में रखता था। आधुनिकता को जो भी प्रशासक ध्यान में रखेगा वह यथास्थितिवादी तो कतई नहीं होगा। वह चाहेगा कि समय के साथ नियम कानून में संशोधन किया जा सके, जो आवश्यक संशोधन है जन कल्याण के लिए आवश्यक है वो करते रहना चाहिए। इसीलिए यहाँ पर जब्ती ए हर साल होता था, यानी कि वार्षिक भू निर्धारण प्रणाली जो है उसे हर साल किया जाता था और भू राजस्व को इसके वजह से संशोधित किया जाता था। देखिए सभी कृषि योग्य भूमि को तीन वर्गों में क्या किया जाता था, वर्गीकृत किया जाता था। अब ये तीन वर्ग कौन थे? पहला था उपयुक्त, दूसरा था मध्यम और तीसरा था अनुपयुक्त। ठीक है, ये पहला, ये दूसरा और ये तीसरा। तो ये तीन तरह के वर्गीकृत कर दिया, क्लासिफिकेशन किया लैंड का, और ये तीन चीजें आई। देखिए, औसत उत्पादन पर राज्य का हिस्सा एक तिहाई होता था, यानी कि मान लीजिए बहुत अच्छा उत्पादन नहीं हुआ है इस बार फसल का किसानों के द्वारा, बहुत खराब भी उत्पादन नहीं हुआ, लेकिन एक एवरेज हुआ है, तो फिर राज्य जो लेता था टैक्स के रूप में कह सकते हैं, वह एक तिहाई ले लेता था, वन थर्ड जो है वह राज्य का हो जाता था, जो कि नकद या फसल के रूप में चुकाया जा सकता था, जैसा भी आप करना चाहे। पट्टा जो है प्रत्येक किसान के द्वारा चुकाए जाने वाला मूल्य और कबूलियत करार विलेख की शुरुआत भी इसके समय की गई थी। मुद्रा को लेकर के मैंने पहले भी कहा था कि मुद्रा इसने चलवाया, नई मुद्रा चांदी का रुपया और तांबे का दाम जो है प्रारंभ किया गया, जो 1835 ईस्वी तक प्रचलन में रहा, समझ सकते हैं ब्रिटिश इंडिया तक। शेरशाह द्वारा किए गए सड़क निर्माण कार्य कौन नहीं जानता है, कितनी बार कितने एग्जाम में ये प्रश्न ना पूछा गया हो, मतलब थक थक गए होंगे जितने भी आयोग एग्जामिनर होंगे इस चीज को, आप सबों के जुबान पे होगा वो चीज पता होना ही चाहिए था। क्या है? सोनार गांव बंगाल से पेशावर पाकिस्तान। दूसरा ये सबसे इंपॉर्टेंट है, प्राचीन भारत में जिसे उत्तरापथ कहा जाता था, आधुनिक भारत में क्या कहा गया? जीटी रोड। ये वाला देख लीजिए, ये वाला जो है ग्रैंड ट्रंक रोड जो है, ये इसको लेकर के यहाँ पर बात किया गया। ये वाला हिस्सा इधर देखेंगे निकलते हुए आगे काबुल अफगानिस्तान तक, अफगान तक पहुंचता है, चटगांव से लगभग बंगाल से ही, उस वक्त का, अब तो बांग्लादेश है, उस वक्त का बंगाल। आगरा से बुरहानपुर भी एक रोड बनाया, आगरा से चित्तौड़ और लाहौर से मुल्तान भी सड़क का निर्माण किया। देखिए ग्रैंड ट्रंक रोड ये अंबाला का उस समय का पिक है, ठीक है। देखिए इसमें तस्वीरों के माध्यम से चीजों को समझ सकते हैं आप। चलिए, जो सरायों का निर्माण कराने के लिए बहुत फेमस था शेरशाह सूरी, हमेशा से सरायों का निर्माण कराया। एक अहम बात क्या हुआ कि कहा जाता है कि शेरशाह सूरी के साम्राज्य को समृद्ध करने में इन सरायों का महत्वपूर्ण योगदान था। अब ये कैसे था, चलिए देखते हैं यहाँ पर। देखिए उसने ठहरने के लिए सरायों का निर्माण कराया था, जैसे धर्मशाला वगैरह नहीं होता आजकल, वैसा ही। अब एक जो बात मुख्य तौर पर था कि सरायों का निर्माण क्यों कराया था, ठहरने के लिए। जो यात्री यहाँ से जाएंगे, व्यापारी जाएंगे, वहां जाकर के ठहरेंगे, ठीक है। लेकिन ये सराय जो हुआ करते थे वो पोस्ट ऑफिस का काम किया करते थे, डाकघर का काम किया करते थे। आप समझ में आ रहा है, यानी कि संचार प्रवाहित करने का एक सही जगह जो है ये सराय हुआ करते थे, ठीक है। तो ज्यादातर सराय जो है बाजार वाले इलाके में बनाए गए थे और प्रत्येक सराय के देखभाल के लिए एक शिकदार हुआ करता था। शेरशाह के समय सूर साम्राज्य की धमनियां इसको कहा जाता, मैंने पहले भी कहा ना बहुत महत्वपूर्ण था सराय, तो इसको धमनी कहा जाता था। धमनी क्यों? क्योंकि जिस तरह से हमारे शरीर की व्यवस्था है वैसा ही मजबूत संचार व्यवस्था का काम ये सराय किया करते थे।
शेरशाह सूरी के समकालीन कवि की चर्चा करेंगे तो मलिक मोहम्मद जायसी। अब ये मलिक मोहम्मद जायसी कौन है? वही जो आगे चल करके वो जो पद्मावत वाला कहानी लिखा, दिल मेरा हो गया है खली वली, वही वाला ये मलिक मोहम्मद जायसी। शेरशाह के शासनकाल के दौरान ही मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत की रचना की थी, वही जो आजकल फिल्म जो बना दीपिका पादुकोण और रणवीर सिंह वाला, वही वाला खली वली वाला, ठीक है। इस्लाम शाह की चर्चा करते हैं, शेरशाह के बाद की चर्चा करते हैं। इस्लाम शाह जो है शेरशाह का पुत्र, और जाहिर सी बात है पुत्र के हिसाब से उस वक्त उत्तराधिकार हुआ करता था, तो ये उत्तराधिकारी होता है। 1545 से तिरपन ईस्वी छोटा शासनकाल रहता है। इस्लाम शाह के समय सूर साम्राज्य कमजोर पड़ने लगा। इसी के समय जो है महदी आंदोलन चलाया गया, जिसका नेतृत्व शेख अलाई ने किया। महदी आंदोलन के सर्वप्रथम प्रचारक मीर सैयद मोहम्मद हुआ करते थे। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको नोट कर लीजिए, स्टार लगा लीजिए, यहां से प्रश्न आ सकता है, ठीक है। बाकी इसमें कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट नहीं है शेरशाह के बाद इस सूर साम्राज्य में। हाँ, यहाँ पर कुछ अन्य शासक के विषय में समझ लीजिए, जो कि बस उतना ही छोटा छोटा चीजें हैं, आ, कम अवधि तक रहा। फिरोज शाह जो कि पंद्रह सौ चौवन ईस्वी की बात आएगा, मोहम्मद आदिल शाह जो चौवन पचपन में आएगा, इब्राहिम शाह, सिकंदर शाह और आदिल शाह सूर। देखिए हेमू जो है आदिल शाह सूर का सेनापति एवं वजीर हुआ करता था। तो पानीपत का जब द्वितीय युद्ध होता है पांच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन को, ये आप सब पढ़ चुके हैं। मुगलों एवं हेमू हेमचंद्र शाही सूर की सेनापति के बीच इस युद्ध में मुगलों की जीत हो जाती है यहीं से। और मुगलों का ये जीत जो है, पहले ही ये इसके जो ये शासक रहे ये कमजोर हुए। पहले तो इसका जो बेटा हो गया इस्लाम शाह, वही एक कमजोर शासक हुआ जो उत्तरा उसका उत्तराधिकार था, उत्तराधिकारी था शेरशाह का। इसके बाद बाकी जो अन्य शासक हुए वो और भी कमजोर होते चले गए और अंततः क्या होता है, मुगलों की जीत इसमें हो जाती है। उसके बाद यहीं से देखेंगे तो ये जो शेरशाह का साम्राज्य या सूर वंश की बात करेंगे या अफगान शासन की बात करेंगे, ये लगभग जो है खत्म हो जाता है। तो आज के लेक्चर में हमने अफगान शासक और शेरशाह सूरी के विषय में पूरे विस्तार से पढ़ लिया, बिहार के संदर्भ में पढ़ा है। आगे चल करके हम मुगल साम्राज्य के बारे में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। फिर हम आधुनिक भारत की तरफ बढ़ेंगे। तो आज के इस लेक्चर में इतना ही। आपको लेक्चर कैसा लगता है कमेंट करके जरूर बताइए, अपने दोस्त यारों के साथ इसे शेयर भी कीजिए, उन्हें बताइए कि निःशुल्क इन्हें सारी चीज़ें बीपीएससी के लिए मिल जा रहा है। एग्जाम का थोड़ा सा डेट आगे बढ़ गया है, फॉर्म फिलअप करने का डेट आगे बढ़ा है। आप में से बहुत सारे जो मित्र हैं वह ये कमेंट कर रहे थे कि सर फॉर्म फिल करने में प्रॉब्लम आ रहा है, तो जो जो डॉक्यूमेंट कहा गया है वो सब पहले ही इकट्ठा कर लीजिए, ओटीआर फिल कर लीजिए, क्योंकि ये बात सच है कि इस बार फॉर्म फिल करने में प्रॉब्लम आ रहा है। नेटवर्क आपके पास अच्छा होना चाहिए, नहीं तो एक दिन कुछ समय निकालिए, नज़दीकी शहर में जाइए, साइबर कैफे वाले के पास बैठिए, उससे सारा काम करा लीजिए सौ डेढ़ सौ में, क्योंकि इस बार झमेला ज़्यादा है फॉर्म भरने में, तो रिस्क नहीं लेना है, ठीक है। तो इसी वादे के साथ कि फिर मुलाकात होगी। अपना बेहद ख्याल रखिए, बहुत बहुत शुक्रिया।